दोस्तों बैंक में जब हम एफडी करते हैं तो दोस्तों जब हमको पैसे की ज़रूरत पड़ती है, जब हम एफडी कैंसिल कराते हैं तो हमारे पास हमारा पैसा आता है। तो क्या उसी तरीके से हमारी जो Mutual Fund होते हैं, अगर हमको बीच में ज़रूरत पड़ी तो क्या हमको हमारी जो SIP है वो कैंसिल करनी पड़ेगी? आज मेरे पास ऐसा ही एक कमेंट आया है पूजा जी का, उनने ये बोला है दस साल बाद अगर कुछ पैसे निकालना चाहूँ और अपने SIP उसी फंड में चालू रखना चाहूँ तो क्या फंड को ऑफ करना होगा? तो दोस्तों आज की इसकी कंप्लीट जानकारी आज की वीडियो में आपको मिलेगी। तो दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले मैं विकास स्वागत करता हूं आपका Grow Business Finance Hub में। एंड दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, जब भी हम Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है, तो दोस्तों Mutual Fund अलग है और जो बैंक में आपकी आर डी एफ डी चलती है वो चीज़ अलग है, ठीक है। जो हमारा Mutual Fund होता है दोस्तों वो आरडी की तरह ही वर्क करता है। आरडी की तरह ही उसमें क्या होता है दोस्तों, हमको मंथली इंस्टॉलमेंट पे करने पड़ती है। लेकिन दोस्तों मैं एक बात बता दूं, चाहे दस साल हो, चाहे पचास साल हो, चाहे बीस साल हो, ठीक है, अगर दोस्तों आप Mutual Fund में SIP कर रहे हो मंथली, एंड सपोज कर लीजिए आपने, जैसे पूजा जी ने बोला मैं दस साल के लिए SIP करना चाहती हूँ, ठीक है, दस साल के लिए उन्होंने SIP करी, अब चार साल बाद ही उन्हें थोड़े पैसों की ज़रूरत पड़ी, तो अगर चार साल बाद जब वो पैसा निकालेंगे तो उनको उनकी SIP कैंसिल करें करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है, अगर चार साल के लिए चार साल बाद आप पैसा निकाल रहे हो, सपोज कर लीजिए चार साल में आपके टोटल तीस हज़ार रुपये जुड़े, ठीक है, अब तीस हज़ार में से दस हज़ार रुपये आप निकालना चाहते हो, ठीक है, तो सिंपली आपने जिस भी प्लेटफॉर्म से इन्वेस्टमेंट कर रखा है, सपोज कर लीजिए आपने ग्रो एप्लीकेशन से इन्वेस्टमेंट कर रखा है, तो आप ग्रो एप्लीकेशन में जाओगे, देन आपने जो भी फंड है उसमें जाओगे, वहाँ पे दोस्तों उसमें आपको रिडीम करोगे दस हज़ार रुपये। दोस्तों जैसे आप दस हज़ार रुपये रिडीम करोगे ना, तो आपके बैंक अकाउंट में जित अगर आप दस हज़ार रुपये निकाल रहे हो तो उस हिसाब से ही पैसा आएगा। उस कंडीशन में आपको आपकी जो SIP है ना तो उसको स्विच करने की ज़रूरत है, ना SIP को कैंसिल करने की ज़रूरत है, ठीक है। आपके SIP को आप कंटिन्यू रख सकते हो, जब तक आप कंटिन्यू चलाना चाहो आपके SIP को कंटिन्यू चला सकते हो, ठीक है। इसलिए दोस्तों अगर आप पैसा निकालना चाहते हो तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपको हमारे आपकी जो SIP है वो कैंसिल करनी पड़ेगी। देखो जो बैंक की हमारी जो एफडी होती है वो अलग है, अगर एफडी में से आपको पैसा निकालना है तो एफडी आपको तोड़ना पड़ेगी, एफडी को कैंसिल करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों हमारी जो SIP है उसमें से आपको पैसा निकालने की ज़रूरत पड़ती है तो आप आराम से कभी भी पैसा निकाल सकते हो, थ्री वर्किंग डेज में आपके बैंक अकाउंट में पैसा आ जाएगा, ठीक है। इसके लिए आपको SIP को रोकने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, जय श्री श्याम, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।